हेलो बच्चा लोग, कैसे हो आप सब लोग। मेरा नाम है hariom singh और बहुत बहुत स्वागत है आप सभी लोगों का hariom Education में। आज मैं living organism and their surrounding का लेक्चर नंबर 4 लेकर आया हूं। आज हम लोग पढ़ेंगे freshwater habitat के बारे में। फ्रेश वाटर में कौन-कौन से ऑर्गेनिज्म पाए जाते हैं, उसके अंदर क्या-क्या फीचर होता है प्लांट और एनिमल्स। उसके बाद हम लोग बात करेंगे Acclimatisation के बारे में। ये क्या होता है? Acclimatisation भी एक Adaptation होता है। Acclimatisation होता है लॉन्ग टर्म Adaptation, राइट या रॉन्ग? रॉन्ग। Acclimatisation होता है शॉर्ट टर्म Adaptation, ठीक है, शॉर्ट टर्म का, और Adaptation होता है लंबे समय तक के लिए, ठीक है, और Acclimatisation होता है शॉर्ट टर्म के लिए, उसके लिए हम लोग यूज करते हैं, ठीक है। पिछले वीडियो में मैं आपको बताया था Adaptation का डेफिनेशन में। चलिए, लिविंग थिंग अराउंड अस, हमारे चारों तरफ Living Organism पाया जाता है, तो उसके अंदर क्या-क्या कॉमन फीचर होता है, फिर उसका क्या कैरेक्टर होता है, उसके बारे में हम लोग लेक्चर नंबर 5 में बात करेंगे। चलिए आज के इस वीडियो को हम शुरू करते हैं। बहुत मजा आएगा आज के वीडियो में आपको, छोटा वीडियो रहेगा 20-25 मिनट का बस। चलिए कॉपी में हेडिंग डालिए freshwater habitat, freshwater habitat, freshwater habitat. Fresh water कहाँ होता है? पॉन्ड लेक रिवर में, पॉन्ड लेक रिवर में, ठीक है, किसी को कोई समस्या नहीं। फ्रेश वाटर में कौन-कौन से एनिमल्स पाए जाते हैं, उसके पहले उसके बारे में सबसे पहले हम बात करते हैं। तो तालाब में क्या पाए जाते हैं? कुआं में मेढक पाए जाते हैं, सबको पता है। मेढक का जो पैर होता है वो जाल के समान होता है, वेब के समान, वेब के समान होता है, ऐसा जाल के समान होता है मेढक का पैर, वेब के समान, जिससे वो आसानी से पानी में तैर पाता है, स्विम इन वाटर, ठीक है, जाल के समान है जिससे वो आसानी से तैरेगा पानी में। मेढक का कभी पैर देखिएगा बहुत बड़ा बड़ा रहता है, ठीक है। जब मेढक को सब मारता है ना चप्पल से, उसके बाद वो अपना पैर लंबा करता है, तब देखिएगा कैसा उसका पैर रहेगा, ठीक है। या बहुत बच्चा सब मेढक का पैर पकड़ के उठा देता है, लड़की सबका तो होश बिगड़ जाता है। बट मेरे घर में भी एक छोटी सी लड़की है, उसको जब मैं मेढक, मेढक के मतलब बॉडी पर टच भी करता हूँ पैर से तो वो रोने लगती है, चिल्लाने लगती है, ठीक है।
वैसे आप लोग भी करते होइएगा, मुझे पता है, डरते होइएगा, और मैं डराता भी हूँ सबको पकड़ पकड़ के। ऐसा नहीं कि मैं मेढक पकड़ के उठा लेता हूँ, वो नहीं करता, बट मेढक को पैर से मारकर डराता हूँ बच्चे सबको, ठीक है। जैसे और भी चीज पाया जाता है, फिश पाया जाता है, प्रॉन्स पाया जाता है, कहाँ पाया जाता है? फ्रेश वाटर एनिमल्स है। केकड़ा भी पाया जाता है, क्रैब्स, ये सब क्या है? फ्रेश वाटर एनिमल्स, ठीक है। फ्रेश वाटर में बहुत सारा प्लांट भी पाया जाता है, बहुत सारा प्लांट पाया जाता है। कोई कोई प्लांट पूरा पूरा पानी में डूबा होता है, कंप्लीटली सबमर्ज होता है, कंप्लीटली सबमर्ज होता है, ठीक है, पूरा पूरा पानी में डूबा होता है। जैसे हाइड्रिला, हाइड्रिला ऐसा प्लांट है जो कि पानी में पूरा पूरा डूबा होता है। कोई कोई प्लांट तैरते रहता है, फ्लोटिंग होता है, जैसे वाटर लिली, लिली पानी के ऊपर तैरते रहता है। लोटस, कमल, और क्या है, जलकुंभी, वाटर हायासिंथ, जलकुंभी, ठीक है, पानी के ऊपर ये सब तैरते रहता है। अब क्या क्या Adaptation है, ठीक है, जो प्लांट वाटर में पाए जाते हैं उसके अंदर हम लोग उसके बारे में बातें कर लेते हैं। हम लोग Adaptation के बारे में बातें कर रहे थे, देख लेते हैं। मजा आ रहा है सबको समझने में, पढ़ने में? नोट कर रहे हो, नोट्स बना रहे हो अच्छे से, ठीक है। क्या क्या Adaptation आता है, देखिए Adaptation, क्या क्या Adaptation है देखते हैं। सबसे पहले इस प्लांट का जो रूट होता है, रूट वो बहुत छोटा होता है, मच रिड्यूस होता है, ठीक है, बहुत छोटा होता है। किसमें? जो पानी पर पाया जाता है प्लांट उसमें। स्टेम जो होता है उसका वो लंबा होता है, स्टेम लॉन्ग होता है, ठीक है, हॉलो होता है, हॉलो होता है, हॉलो मतलब खोखला होता है, हल्का भी होता है ताकि पानी के ऊपर तैरा जा सके। वाटर मूवमेंट जैसे क्यों होता है, क्योंकि अगर उस पानी तेजी से चले, ठीक है, तो उसमें टूट ना जाए। खोखला रहता है तो इधर उधर वो बेंट कर जाएगा। जैसे एग्जाम्पल है वाटर लिली, ठीक है, जब पानी चलता है तो वाटर लिली का जो स्टेम होता है ऊपर वाला पोर्शन, ये जो स्टेम है वो इधर उधर हिलते रहता है, ठीक है, टूटता नहीं है। स्टेम लॉन्ग होता है, लंबा होता है, हॉलो होता है, हल्का होता है, लाइट होता है, खोखला होता है, लाइट होता है। वाटर मूवमेंट में वो इधर उधर बेंड हो जाएगा, टूटेगा नहीं। हॉलो मतलब खोखला, ठीक है, खोखला समझते हो ना, खोखला मतलब। और जैसे ये वाटर लिली के केस में पाया जाता है, ठीक है। हॉलो का मतलब क्या है? खोखला मतलब उसके अंदर स्पेस है और उस स्पेस में हवा भरा हुआ है, ठीक है। इस कारण से ये जो प्लांट है वो पानी के ऊपर तैरेगा, फ्लोट करता है, ठीक है। इस प्लांट का जो पत्ता होता है, लिप्स, वो लार्ज होता है। जैसे आप देखिएगा वाटर हाइसिंथ का लीफ बड़ा बड़ा होगा और फ्लैट भी होगा, फ्लैट होगा ताकि तैरने में मदद करेगा, फ्लैट होगा। अपर सरफेस जो होगा लीफ का, लीफ का जो ऊपर वाला सरफेस होगा वो वैक्सी होगा। कैसा होगा? वैक्स का समान। क्यों? ताकि उस पर पानी पड़े तो सड़े ना, ठीक है, रॉटेन ना कर जाए, ठीक है। बहुत सारा में जो रूट होता है वो कंप्लीटली, एक मिनट इतना पहले छाप लीजिए, छाप लीजिए, ठीक है, इतना हो गया, ठीक है। चलिए, बहुत सारा ऐसा प्लांट होता है जो कंप्लीटली सबमर्ज होता है, पानी में डूबा होता है, कंप्लीटली सबमर्ज होता है, कंप्लीटली। तो इस प्लांट, <coughs> मेरा हेल्थ बिगड़ा हुआ है, इस प्लांट का जो लीफ होता है, इस प्लांट का जो पत्तियां होता है वो नैरो होता है। कैसा होता है? नैरो, पतला सा होता है, रिबन के समान होता है, रिबन लाइक पत्ता होता है। कैसा होता है? रिबन लाइक लीफ, रिबन के समान होता है। कैसा? देखते हैं हम लोग फोटो बनाकर, ठीक है। जैसे मान लीजिए ये जमीन का सरफेस है, ये रूट है, रूट पाया गया तो रिबन के समान ऐसा रहेगा, ऐसा, ठीक है। और ऊपर में क्या रहेगा? पूरा में पानी भरा हुआ रहेगा, रिबन के समान, ठीक है, रिबन लाइक होगा। छाप लीजिए। यही था freshwater habitat. अब हम लोग बात करते हैं Acclimatisation के बारे में, ठीक है। छाप लिए, हेडिंग डालिए कॉपी में, Acclimatisation. सबसे पहले हम समझते हैं Adaptation क्या होता है। Adaptation ऐसा चेंजेज होता है जो कि लंबे समय तक के लिए होता है, ऐसा चेंजेज जो लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है, लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है, लंबे समय तक के लिए होता है। और जो Acclimatisation होता है वो शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है, चेंजेज जो शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है, शॉर्ट पीरियड ऑफ टाइम के लिए होता है। कुछ ऐसा परिवर्तन जो छोटे समय के लिए होता है उसको हम बोलते हैं Acclimatisation, और Adaptation जो लंबे समय के लिए होता है उसको हम बोलते हैं, हम्म, Adaptation. तो आपको अभी पढ़ना है Acclimatisation के बारे में, ये क्या होता है, इस किसमें किसमें होता है। तो भेड़ के ऊपर क्या आ जाता है, फर आ जाता है ठंड के महीना में, ठीक है। भेड़ के ऊपर, भेड़ के ऊपर गर्मी के महीना में फर नहीं होता है, ग्रो थिक वूल, ठीक है, ग्रो थिक वूल, ठीक है। कब? During winter season. Fibre to fabric आपको क्लास सेवेंथ में पढ़ना, वहां पर आप भेड़ के बारे में बहुत अच्छा से पढ़िएगा, हम मैं पढ़ा चुका पहले ही, ठीक है, आप जाकर पढ़ लीजिएगा, ठीक है। बहुत सारा लोग जो पहाड़ के ऊपर जाता है उसको एक बीमारी हो जाता है, बीमार पड़ जाता है, उसको हम बोलते हैं अल्टीट्यूड सिकनेस। अल्टीट्यूड क्या होता है, जब ऊपर चढ़ जाइएगा, ऊपर वाले पोर्शन को हम अल्टीट्यूड बोलते हैं, तो वो बीमार पड़ जाता है, ठीक है। हाई माउंटेन पर जब चला जाता है तब प्लेन से, ये जो प्लेन वाला जगह है उससे हाई माउंटेन पर चला जाता है, ठीक है, हाई माउंटेन जिसको हम अल्टीट्यूड बोलते हैं, बहुत ऊंचा पर चला जाएगा, तब क्या हो जाता है, उसके बॉडी में ऑक्सीजन का मात्रा कम जाता है, क्या हो जाता है, लो ऑक्सीजन हो जाता है उसके बॉडी में, लो ऑक्सीजन कंटेंट होता है उसके बॉडी में, बहुत कम ऑक्सीजन पाया जाता है, लो ऑक्सीजन कंटेंट, ठीक है, लो ऑक्सीजन, ठीक है। उसके बाद क्या होगा, जब ऑक्सीजन कम होगा तो वो सांस नहीं ले पाएगा अच्छे से, ब्रीदलेसनेस, वो अच्छे से सांस नहीं ले पाएगा, ब्रीदलेसनेस, और उसको उल्टी भी होने लगेगा, नाउसिया भी होने लगेगा, नाउसिया, वॉमिटिंग, ठीक है। उसके बाद क्या हो जाएगा, मतलब कुछ समय बाद उसका बॉडी एडजस्ट कर जाता है उसी जगह के अनुसार, ठीक है, एडजस्ट कर जाता है फ्यू डे में, कुछ दिन में, ठीक है, उसका बॉडी एडजस्ट कर जाता है, ठीक है। इतना सारा झेलने के बाद फिर से उसका बॉडी कुछ दिन में एडजस्ट कर जाता है। जब आप भी नीचे से ऊपर वाले सरफेस पर जाइएगा तो बीमार पड़ जाइएगा, इसी कारण से वो क्या है, Acclimatisation है। और Adaptation क्या है, लंबे समय के लिए परिवर्तन, और Acclimatisation शॉर्ट टर्म के लिए, ठीक है। अब हम लोग एक दो डेफिनेशन के बारे में बात कर लेते हैं, जैसे हेलोफाइट, मीजोफाइट, ये सब क्या होता है। मजा आ रहा है पढ़ने में?
छोटा छोटा एक दो डेफिनेशन लिख लीजिए, जैसे हैलोफाइट्स Olympiad में एक बार पूछ लिया था, लाइव नियर सी शोर, जो प्लांट सी शोर के किनारे पर होता है, नदी के किनारे पर होता है सी शोर, ठीक है। Under saline condition, under saline condition, ठीक है, नमकीन वाला कंडीशन में जो रहता है उसको हम बोलते हैं कौन सा प्लांट, हेलोफाइट, ठीक है। जैसे मीजोफाइट, मीजोफाइट या मीसोफाइट इसको पढ़ते हैं, ये होता है terrestrial प्लांट, ऐसा प्लांट जो लैंड पर पाया जाता है, लैंड मतलब जमीन पर पाया जाता है। ग्रो इन मॉडरेट कंडीशन, ऐसा प्लांट जो ग्रो करता है in moderate condition, moderate condition. अब हम लोग लिविंग के बारे में कुछ कुछ बातें करते हैं, तब तक आप इतना नोट डाउन कर लीजिए, पांच मिनट में छोड़ दूंगा मैं, डोंट वरी। छाप लिया इतना। अब हम लोग बात करते हैं हमारे चारों तरफ लिविंग है तो उसका क्या-क्या फीचर होता है, उसके बारे में हम लोग बातें करते हैं, ठीक है। लिविंग थिंग हमारे चारों तरफ प्रेजेंट है, चैप्टर का भी नाम यही है, लिविंग थिंग्स अराउंड अस, हमारे चारों तरफ लिविंग पाया जाता है, ठीक है। Common feature of living and non living thing, आपको पता है लिविंग और नॉन लिविंग दोनों के बीच में बहुत सारा फीचर सेम भी होता है। क्या क्या सेम होता है उसके बारे में हम लोग अभी बात करते हैं। Common features of living and non living things, living और नॉन लिविंग थिंग्स के बीच में क्या क्या कॉमन फीचर होता है उसके बारे में हम लोग बातें कर लेते हैं। लिविंग और नॉन लिविंग दोनों, दोनों का दोनों मैटर का बना होता है। क्या चीज का बना होता है? मैटर। मैटर क्या होता है? Occupied space and has mass. क्या होता है? ये सब मैं आपको लेक्चर नंबर वन में बताया था, कहाँ? बेसिक्स ऑफ साइंस में। Occupied space and has mass, जो कुछ जगह छेके और उसके पास कुछ मास हो, उसको हम क्या बोलते हैं? मैटर बोलते हैं, ठीक है। मैटर से ही लिविंग नॉन लिविंग दोनों बना, both living and non living बना है, both living and non living matter से बना है, ठीक है, ठीक है। जैसे non living thing, non living thing जो है जिस छोटे छोटे चीज से मिलकर बना है उसको हम एटम बोलते हैं या मॉलिक्यूल बोलते हैं। नॉन लिविंग थिंग का स्ट्रक्चरल यूनिट क्या है? स्ट्रक्चरल यूनिट क्या है? एटम और मॉलिक्यूल है। और लिविंग का जो स्ट्रक्चरल यूनिट है वो है सेल स्ट्रक्चरल यूनिट, ठीक है।
स्ट्रक्चरल यूनिट सेल है, ठीक है। चलिए अब हम लोग अगले लेक्चर में बात करेंगे कैरेक्टरिस्टिक ऑफ Living Organism. अगर मैं उसको यहां पर कवर करूंगा तो लेक्चर बहुत ज्यादा बड़ा हो जाएगा, यहीं पर हम लेक्चर को छोड़ देते हैं। अगले लेक्चर में हम लोग बात करेंगे characteristic of living organism और आपका ये चैप्टर खत्म हो जाएगा। मिलते हैं हम लोग अगले लेक्चर में, तब तक के लिए बाय बाय।